Hey what's up people, we are back on another episode of 100 days. तो गाइस आज मैं सर्वाइव करने वाला हूँ एज ए SHAPESHIFTER. मैंने इस चैनल पे अभी तक मेरे लाइफ में SHAPESHIFTER में 100 डेज सर्वाइव नहीं किया एंड मैंने कभी भी इसको नॉर्मल पे नहीं किया, लेकिन आज पहली बार वो भी इलीगल SHAPESHIFTER में आपका स्वागत है। तो इस SHAPESHIFTER 100 days में हमको हर कुछ दिनों के अंदर अंदर एक नया कैरेक्टर में हम लोग बदल जाएंगे और उसके साथ साथ एबिलिटीज़ भी हमारा बदलते जाएंगे। जितना भी कैरेक्टर पावरफुल में हम लोग बदलेंगे, शिफ्ट करेंगे, उतना ही एबिलिटीज़ हमारा इंक्रीज होता जाएगा। मेन जो बात है यहाँ पे हमारा जितना भी सारा कैरेक्टर शिफ्ट होएंगे उसके साथ साथ हमारा जो एबिलिटी, हमारा जो ताकत वो बढ़ता ही जाएंगे। लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसा कैरेक्टर्स है जिसको अनलॉक करना तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक एंड बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक है। जो यहाँ पे आखिरी कैरेक्टर और आखिरी इन्फानाइट पावर है उसको हासिल करने के लिए हमको हराना पड़ेगा। वो इन्फानाइट पावर को हासिल करने के लिए हमको यहाँ पे लड़ाई करना पड़ेगा इस जगह का सबसे खतरनाक मॉन्स्टर से, वो है डे प्राउलर। डे ऑन हम स्पॉन हुए एक डेजर्ट में पूरा ही सुनसान एंड बिराना एरिया पे, जहाँ पे दूर दूर तक जहाँ तक भी आंखें जाए कुछ नहीं दिखता है हमको। तो इसमें सर्वाइव कैसे करेंगे? तो कुछ दिन चलने के बाद सामने एक बहुत सुंदर सा पेड़ दिखा। यार ये पेड़ देख के मेरा मन में बहुत ही ज़्यादा खुशी हुआ, क्योंकि अभी मैं वुडन का टूल्स वगैरह इजीली बना पाता, लेकिन इस डेजर्ट में ये देखना भी बड़ा ही खुशकिस्मत के बात थे। तो फटाफट करके पेड़ वगैरह काटा, इसके बाद हमने एक एक्स और एक पिकैक्स बना लिए। फिर हमने क्या है कि यहाँ से चल पड़ा थोड़ा सा स्टोन माइन करने। तो फटाफट करके स्टोन माइन किया, फिर स्टोन के टूल्स और एक्सेस यहाँ पे मैंने बना लिए। तो ये सब बनाने के बाद हम फिर से क्या किए पता है ना, यार हम चल पड़े माइन करने। तो नीचे थोड़ा सा दूर जाते ही हमको बहुत बड़ा केव दिखा, पूरा लश केव। लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत था, ये लश केव में यार आयरन से ज़्यादा तो दिख रहे थे मुझे ज़ॉम्बीज़, और एक चीज़ यहाँ पे ज़ॉम्बीज़ से ज़्यादा कोल एंड गोल्ड ही दिख रहे थे, क्योंकि ये बैड लाइन का बायाम का केव था, तो इसमें आयरन से ज़्यादा हमको गोल्ड ही मिलेगा। बट मुझे गोल्ड चाहिए नहीं था, तो वहाँ से मैं फिर से निकल पड़ा हमारी एक जगह ढूंढने जहाँ पे हरियाली हरियाली हो। लेकिन जाते जाते हमारा खाना भी ख़त्म हो गया। हम रुकने का वाले थे, हम बोट बना के चल पड़े, पानी में सफ़र कर पड़े, क्योंकि यार पानी हमको बचा सकता था। तो चलते चलते हम यहाँ पे आ पहुँचे ये जंगल बायाम पे। तो जंगल बायाम देख के मुझे बहुत ही खुशी हुआ, क्योंकि यहाँ पे हमको मिलते थे वाटरमेलन, वो भी फोकट में। और वाटरमेलन मिलने से पहले हमको पंडा मिल गया। उसके बाद कुछ सर्च करने के बाद फाइनली हमको यहाँ पे कुछ मिल गया वाटरमेलन, भाई वो भी बहुत ही ज़्यादा। तो फटाफट करके मैंने कुछ वाटरमेलन को खा लिया और मैं दूर से एक क्रीपर मेरे पीछा कर रहा था, मैं वो देख के थोड़ा सा मैं घबरा गया। तो फटाफट करके आखिरी वाटरमेलन तोड़ते ही भैया कीपर जी मेरे ऊपर चढ़ पड़े। यार ये बोले कि मैं तो तेरे को आज मार ही डालूंगा, लेकिन किसको पता था वही मरने वाला है। तो इसको यहाँ से मैंने मार के थोड़ा बहुत खाना खा, हिला किया खुद को, क्योंकि खाना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो उसके बाद मैं यहाँ पे बोट लगा के फिर से चल पड़ा दूसरा आइलैंड के तलाश में, क्योंकि पीछे बहुत ज़्यादा ज़ॉम्बी पड़ गए थे और मैं इनको हैंडल नहीं कर पाऊंगा अभी स्टार्टिंग के, क्योंकि मैं अभी ह्यूमन था और मुझे अभी तक SHAPESHIFT में चेंज कुछ भी मैं मुझे मिला नहीं था। तो फटाफट करके यहाँ पे मैं फाइनली कुछ दिनों तक भटकने के बाद मुझे एक सबाना बायम मिला और इस सबाना बायम बहुत ही ज़्यादा सुंदर था। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा खाना इकट्ठा करने लग पड़ा।
तो खाना इकट्ठा करते करते हम यहाँ पे आ पहुँचे सवाना विलेज में। तो सवाना विलेज में आके ही मेन मेरा आंखें ना पूरा आंखें जाके सीधा हेबेल पे पड़ा एंड मैं फटाफट करके इसको तोड़ने लग गया, क्योंकि खाना यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। खाने के अलावा यहाँ पे मेरे लिए कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं था। तो फटाफट करके यहाँ से मैंने खाना कलेक्ट किया जितना ज़्यादा हो सके। फिर मैं थोड़ा बहुत विलेज को लूटा, एक घर को मैंने कब्जा किया। हाँ, जितने सारे कचड़ा थे मेरे पास सब मैंने स्टोरेज में भर दिए। तो वो स्टोरेज में भरने के बाद फटाफट करके जितने सारे मुझे हेबल्स मिले थे उससे मैं यहाँ पे ब्रेड बनाना शुरू कर दिया, क्योंकि ब्रेड यानी क्या, खाना, मेन इंपॉर्टेंट खाना चीज़। उसके बाद मैं फिर से यहाँ पे चल पड़ा माइन करने। तो कोल माइन किए, थोड़ा बहुत आयरन वायरन ये सब लोगों ने माइन किए। फिर बेस आने के बाद सब मैंने आयरन को पिघलाने के लिए डाला। लिटरली यार बहुत सारे आयरन मेरे पास आ चुके थे। एंड इससे भी टाइम था आर्मर बनाने के लिए, तो मैंने फटाफट करके यहाँ पे आयरन का आर्मर, आयरन का टूल्स एंड बाकी आयरन का जो चीज़ें मुझे नीडेड था मैंने सब बनाया। फिर यहाँ पे बाहर आके जितने भी सारे हमारे पास यहाँ पे वेट के जब पौधे थे मैंने सबको तोड़ा, क्योंकि मुझे एक नया फार्म डिज़ाइन करना था इस जगह से थोड़ा दूर। तो यहाँ पे हुआ क्या, मैं फार्म बनाते बनाते ही ट्रांसफॉर्म हो गया एक दूसरे कैरेक्टर में, जहाँ पे मुझे देखने में लग रहा था मैं तो भैया टीवी हूँ। हाँ, लेकिन असलियत मैं टीवी नहीं था, कुछ अलग ही मॉन्स्टर था, वो भी फॉरेस्ट मॉन्स्टर, मतलब फॉरेस्ट पावर था मेरे पास, कुछ सुनो ही पावर था ऐसे कुछ। तो यहाँ पे मेरे पूरा आर्मर चेंज हो गए थे, मेरे जितने सारे आयरन के आर्मर थे वो इन्वेंट्री में आ चुके थे। एंड मुझे कुछ फ्रॉस्ट स्टाफ मिला था, आई थिंक ये मेरा एबिलिटी था। तो भैया मैं कैसे फार्म बनाते बनाते चेंज हो गया। तो फर्स्ट एबिलिटी मैंने चेक किया, बट बहुत ही घटिया था भाई, इससे तो एक विलेजर भी नहीं मर रहा था। यानी वो सच बात था कि हम लोग जितने ज़्यादा शिफ्ट होएंगे उतना ही ज़्यादा हमारा पावर बढ़ता ही जाएगा। तो पहला जो पहाड़ बहुत ही घटिया, बहुत ही बेकार था, इसमें क्रीपर मारते मारते लिटरली मैं ही यहाँ पे मरने वाला था क्रीपर को मारते मारते। तो भाई जैसे तैसे मैं खुद का जान तो बचा, लेकिन इसमें हार्ट कम था इसका, बट इसका डिफेंस बहुत ही ज़्यादा तगड़ा था।
तो भाई और इससे मैं उड़ भी सकता था, बहुत अच्छा फ़ायदा ये था कि मैं इससे उड़ भी सकता था, यानी इधर उधर बहुत ईजिली मैं जा पाऊँगा। तो ये सब करते करते मेन बात था मैं घर में नहीं घुस पा रहा था, क्योंकि मेरा दो बड़े बड़े हाथ जो मैं घर के अंदर नहीं घुस पा रहा था। तो फटाफट करके यहाँ पे मैंने एक दरवाज़ा काट के फिर से एक दरवाज़ा लगाया। हाँ क्या ज़िंदगी है मेरा, चलो कोई बात नहीं। उसके बाद फटाफट करके हमने यहाँ पे जितने सारे कचरा थे यहाँ पे स्टोरेज में भर दिए। फिर मैं चल पड़ा यहाँ पे पावर को टेस्ट करने। मुझे लगा कि चलो मैं आयरन गोलेम को मार के देखता हूँ, लेकिन ये मेरा सबसे दर्दनाक था क्योंकि इसको मारने के लिए दो मिनट तो ऑलमोस्ट मेरा ऐसे ही वेस्ट हो गया, क्योंकि आयरन गोलेम भैया मारने को तैयार ही नहीं था, क्योंकि इसका हेल्थ बहुत ज़्यादा होता है और मेरा पावर बहुत टट्टी। तो ये सब करके फिर आप पहुंचा मैं यहाँ पे माइन करने। सबसे पहले यहाँ पे थोड़ा बहुत हमने कोल वगैरह और स्टोन भी माइन किए, जो कि हमको थोड़ी कुछ टाइम पे काम आने वाला था ये सब चीज़ें। तो पहले मैं इकट्ठा करके रख रहा था। फिर यहाँ से मैंने एक रुइंस क्राफ्ट अल्टर बना लिया, जिसके अंदर स्टोन एंड कोल रखने से बन रहा था फायर रुइन। लेकिन मेरा जो कैरेक्टर था वो अभी फायर रुइन यूज़ कर नहीं सकता, वो था फर्स्ट यूज़र। तो जिसके लिए मुझे फर्स्ट रुइन बनाना था एंड उसके लिए मुझे चाहिए था ढेर सारे स्नो एंड स्नो इकट्ठा करने के लिए मैं चल पड़ा एक ऐसा सफ़र पर, जो सफ़र में आके मैं यहाँ पे फाइनली एक स्प्रूस बायम पे आके पहुंचा, जहाँ पे मुझे ढेर सारा सोनो मिला। तो फटाफट करके ऐसे मैंने थोड़ा बहुत सोना इकट्ठा किया, फिर कबल सोना इकट्ठा करके मुझे चेक करना था कि ये सच्ची में काम करता है कि नहीं। तो फाइनली ये काम कर रहा था, जिससे मैं यहाँ पे फर्स्ट रुइंस बना पा रहा था, जिससे मेरा जो पावर का जो ड्यूरेशन है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता। तो फटाफट करके मैंने यहाँ पे जितने सारे हो सके, मतलब मेरा सबल जितने यहाँ पे माइन कर पे मैंने यहाँ से माइन किया, फिर बेस की तरफ मैं निकल पड़ा। तो जब मैं बेस की तरफ जा रहा था तो जाते जाते ना मुझे ना यहाँ पे ढेर सारा पम्पकिन दिखा। तो मैंने फटाफट करके थोड़ा बहुत पम्पकिन यहाँ से हार्वेस्ट कर लिए, क्योंकि स्नोमैन बनाने के लिए काम आने वाला था। तो यहाँ से पम्पकिन हार्वेस्ट करके पहला मैं घर के पास स्पॉन किया, लेकिन ये भैया तो वहीं पर टपक गए, क्योंकि सवाना बायम बहुत ही हिटेड होता है। फिर मैं घर के थोड़ा सा साइड में आया ओशन बायम पे, यहाँ पे मैंने इसको स्पॉन किया और ये जिंदा था। तो फटाफट करके मैंने एक छोटा मोटा फार्म बना दिया जिसमें मुझे इन्फानाइट स्नो बॉल्स मिल सके। तो भैया हमारा एक ही सबल में करोड़ों यार मतलब इन्फानाइट अभी हमारे पास आ चुका था स्नो बॉल्स। तो यहाँ पे थोड़ा टाइम तक रुक करके हमने इसको कलेक्ट किया। तो कलेक्ट करने के बाद सीधा बेस में जाकर स्टोन एंड स्नो से मैंने ढेर सारे रुइंस बना लिए। भाई ये सच्ची में बहुत ही ज़्यादा टाइम चलने वाला था ये। बाकी जितनी सारी चीज़ें थे मैंने फटाफट करके स्टोरेज में यहाँ पे इनको डाल दिया। उसके बाद अभी टाइम था हार्वेस्टिंग करने का, जो कि हमने फार्म बनाया था। तो फटाफट करके यहाँ पे मैंने हार्वेस्ट करना शुरू कर दिया हमारा बहुत ही प्यारा सा फार्म। तो यहाँ पे सिर्फ हार्वेस्ट नहीं किया, हार्वेस्ट करने के बाद बाकी जो प्लॉट खाली थे हमारे उसको मैंने यहाँ पे रिप्लांट भी किया, क्योंकि रिप्लांट करना बहुत ज़रूरी है खाने के लिए। तो रिप्लांट करने के बाद में फिर आप पहुँचा माइन पे, लेकिन लेकिन यहाँ पे माइन पे आने के बाद देखा एक वाइट ब्लूसम नेम का एक बॉस है यहाँ पे। मुझे लगा मैं तो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर हूँ, जो कि मैं नहीं था। तो मैंने इस यहाँ पे सबसे पहले तो जॉम्बीज को मारना शुरू किया, हम उसके बाद बॉस को भी मारा, लेकिन बॉस भैया को एक दो परसेंट डैमेज पड़ा। एंड मैं थोड़ा सा खाना खाने पीछे जब आया, बॉस फिर से फुल हेल्थ हो गया। मतलब कोई सेंस नहीं बनता मैं इस बॉस को मेरा इस जो कैरेक्टर इससे हरा पाऊँ। तो यहाँ पे आकर डायमंड शायमंड माइन किए, पीछे से भैया क्रीपर भैया आके मेरे को डरा दिए तो मैं ऊपर भाग गया, क्योंकि मैं अभी उड़ सकता था तो मेरे को डर नहीं था। तो फटाफट करके यहाँ पे क्रीपर को थोड़ा सा मारा, जो बहुत टाइम लगा। उफ भाई क्या ही बेकार पावर थे मेरे पास अभी। तो यहाँ पे कुछ दिनों तक यहाँ पे डायमंड वायमंड हम लोगों ने माइन किए एंड क्या ही बताओ भाई, डायमंड माइन करते करते हम लोग कितनी सारे चीज़ें ना भटक चुके ना। उफ भाई बहुत दर्द हुआ। फिर जब मैं ऊपर आया तो मैं फिर से ट्रांसफॉर्म हो चुका था एक बहुत ही अजीब और गरीब चीज़ों में। मुंडी तो थे हमारे पिगलिंग के, बॉडी तो थे विदर के, मैं खुद को नहीं पता मैं खुद को बोलूँ क्या, विदर पिगलिंग, पिगलिंग विदर। और इसमें मुझे मिला था फायर के पावर, यानी भाई थोड़ा सा तो दर्दनाक था। तो भाई ये देख के मैं थोड़ा सा खुश हुआ, दुख में मुझे समझ आ नहीं रहा था। एंड लिटरली बताओ अभी मुझे टेस्ट करना था, ये जो हम हम लोग जो बने ना अभी पिगलिन बने विदर, मुझे नहीं पता क्या बना मैं, इसको आपको टेस्ट करना था। जो पहला एबिलिटी था उससे मैं कुछ फायर रॉकेट्स फेंक पा रहा था, जो कि बहुत ही बेवकूफ़ एंड घटिया था, इससे कुछ मरा नहीं। तो रात को मैं कुछ फायर टेस्ट कर रहा था, पहला जो काउ था वो एक शॉट में मर गया, तो मुझे लगा बहुत ही पावरफुल में बन गया। तो भैया मेन जो था ये जो कैरेक्टर है इसमें मुझे बड़ा भूख लगता था, मतलब जितना भी मैं पावर यूज़ करूँ भूख इसको बहुत तेज़ी से लगता था। तो यहाँ पे स्केलेटन भी स्केलेटन दो तीन शॉट में मर रहे थे, तो मुझे लगा ठीक है यार अभी इतना पावर इसका ठीक है, क्योंकि जितना हम लोग कैरेक्टर स्वैप करेंगे, मतलब जितना हमारा कैरेक्टर शिफ्ट होएगा उतना ही मेरा पावर बढ़ता जाएगा। तो मैं घर आके फिर से मस्त नींद में सो गया यहाँ पे। तो ये सोने के बाद सुबह हाँ मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही भटक गया था, तो मैं इधर उधर हर जगह पे मैं तबाही मचाने लगा। सुबह मैं पागल हो गया था, क्योंकि नया पावर के खुशी में मैं थोड़ा सा पागल हो गया था। तो मैं पावर का यहाँ पे पूरा ही बेवकूफ़ तरीके से यूज़ किए एंड मुझे एहसास हुआ कि ये मुझे करना नहीं चाहिए था। तो यहाँ पे मैंने फिर से आग बाग बंद किए, थोड़ा सा अच्छा इंसान जैसा, अभी इंसान तो था नहीं मैं अभी। उसके बाद यहाँ पे आके मैं शुगर केन उगाने के लिए पानी के चारों तरफ डर्ट प्लेस करना शुरू कर दिया। तो डर्ट प्लेस करने के बाद मेरे पास जितने शुगर केन में फार्म किया था वो सब यहाँ पे मैंने धीरे धीरे करके शुगर केन को रिप्लांट कर दिया। तो उसके बाद रिप्लांट करने के बाद मैंने एक ना कॉम्पोस्ट बनाया था जिससे मैं विलेजर से ट्रेड करूँगा सिल्क टच वगैरह। तो एक विलेजर को मैं इसको ना फंसा के इसको मैंने ब्लॉक कर दिया। तो इसको ब्लॉक करने के बाद इससे मैं ट्रेड करने का कोशिश किया, लेकिन ये इंसानों को ट्रेड देते ना कि मॉन्स्टरों को, क्योंकि अभी मैं अभी इंसान नहीं रहा पहले जैसा। तो मेरा मुखड़ा देख के उसने मुझे ट्रेड नहीं दिया। आ, ये सोच के मुझे बहुत ही ज़्यादा दिल में दुख हुआ। मैं मॉन्स्टर हूँ तो क्या हुआ, अंदर से तो इंसान था ना यार, लेकिन विलेजर ने बातें नहीं सुने। तो यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत सामने आया, तो यहाँ पे आके मैं थोड़ा सा कैरेट फार्म बनाना शुरू कर दिया। मुझे लगा कि एक दिन एक दिन तो मैं फिर से हमारा जो कैरेक्टर है उसको ट्रांसफॉर्म हो गया नया एबिलिटी पे, तो उसमें अगर मैं ट्रेड कर पाऊँ, इसी खुशी में मैं यहाँ पे आके कैरेट फार्म यहाँ पे बनाया और मैं फिर से यहाँ पे लेदर इकट्ठा करने लग पड़ा। इस बार हम मारा मारी टेस्ट नहीं कर रहे थे, इस बार हम लेदर इकट्ठा कर रहे थे, क्योंकि मुझे लगा कि अभी मैं इंचेंटमेंट टेबल बनाता हूँ, क्योंकि अगर मुझे विलेजर्स या बुक्स ना दे तो हमको इंचेंटमेंट टेबल से लेना पड़ेगा। तो फटाफट करके यहाँ पे आके मैं पूरा रात भर यहाँ पे हंटिंग किया, मॉन्स्टरों के, काउस के, हॉर्स के, पूरा रात भर यहाँ पे मैंने मारा मारी किए। मैं सच्ची में क्या ही बताऊँ। तो ये सब करने के बाद हम सीधा यहाँ पे सुबह आके फिर से जो कैरेट हम लोगों ने दो तीन वेट किए, कैरेट जितने उगे थे उसको फिर फिर से यहाँ पर रिप्लांट करना शुरू कर दिया एक नया फार्म बना के। हाँ इसमें थोड़ा बहुत नहीं, बहुत ही ज़्यादा टाइम यहाँ पे इन्वेस्ट हुआ। तो कुछ दिनों के बाद हम फिर से ट्रांसफॉर्म हो गए और भी खतरनाक एक स्केलेटन विजार्ड पे, जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल लग रहा था। इसके बाद छड़ी वड़ी थे एंड लकीली मेरा जो आर्मर का स्लॉट इस बार खाली हो गया था, यानी मैं डायमंड का आर्मर इजीली पहन पाऊंगा। तो फटाफट गाइस बेस में जाने का ट्राई किया, लेकिन मैं बड़ा हो गया इतना तो बेस के अंदर ही नहीं घुस पा रहा था मैं, तो मुझे बेस पूरा तबाह करना पड़ा। फिर अंदर जाके जो डायमंड के आर्मर होता है, चेस्ट प्लेट, सब चीज़ मैंने एक एक करके यहाँ पे बनाना शुरू कर दिया। तो यहाँ पे हमने आर्मर पूरा के फुल्ली बना लिए। तो आर्मर बनाने के बाद अभी टाइम क्या था पता है ना, आर्मर को ऑब्वियसली यार आर्मर हम यहाँ पे पहनेंगे। तो आर्मर पहनने के बाद हम यहाँ पे डिसाइड किए कि जो बॉस से हम थोड़ा सा पीट के आए थे, मतलब हमने उसको नहीं मार पाए, उसके बाद जाकर उसको मारते। तो फटाफट यहाँ पे मेरे बॉस के पास आ पहुँचा एंड मेरे एबिलिटी से मैंने भाई ज़ॉम्बीज़ को वन शॉट मार पा रहा था। तो मुझे लगा यार बॉस को क्यों नहीं मार सकता। अब मैं जब बॉस का एबिलिटी हुआ तो जस्ट एक ही पावर में बॉस इंस्टेंट मर गया। भाई ये देख के मैंने बोला व्हाट, ये क्या चल रहा है, इतना ही ज़्यादा मैं पावरफुल कैसे बन गया, मतलब वन शॉट में बॉस खत्म इंस्टेंट, मतलब लग रहा स्लैश किल लिख दिया मैंने, इंस्टेंट खत्म ये। तो भाई ये खत्म होके मुझे इतना खुशी हो रहा था क्योंकि इतना पावर मेरे पास आ चुका है, मैं किसी को ही मैं तबाह कर सकता हूँ इंस्टेंट। तो फटाफट करके तबाह करने से पहले मुझे यहाँ पे थोड़ा और माइनिंग करना था क्योंकि अभी मुझे जाना था नेदर। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोगों ने थोड़ा सा ऑब्सिडियन माइन किए और जिससे मैं थोड़ा सा बड़ा पोर्टल बना पाऊँ, क्योंकि गाइस यहाँ पे अभी मैं घर आके शुरू कर दे हमारे आ, बड़ा पोर्टल बनाना, क्योंकि बड़ा पोर्टल के अलावा मैं अंदर तो जा नहीं पाऊंगा ऑब्वियसली। तो यहाँ पे अब हमको बड़ा पोर्टल बनाना था। तो खाना वाना खा के मैं चल पड़ा यहाँ पे हमारा नेदर डायमेंशन। तो नेदर डायमेंशन में जब पहुंचा ना, यहाँ पे हर एक चीज़ में वन शॉट मार पा रहा था। गस्ट का हेल्थ वैसे कम होता है, फिर भी मैं हर एक चीज़ों को वन शॉट कर पा रहा था बहुत ही आसानी से, स्केलेटन का, विदर का, हर एक चीज़ को। तो फटाफट करके यहाँ से जाते जाते मुझे एक फोर्ट्रेस मिल गया। यस, लकीली मुझे एक फोर्ट्रेस मिल गया। तो मैंने सोचा चलो फोर्ट्रेस के अंदर जाते, फोर्ट्रेस के अंदर जाके थोड़ा बहुत यार ब्लेज रॉड कलेक्ट करते। तो पहले बार में फर्स्ट उधर को मार के ही हमको उधर स्काल मिल गया। तो मुझे लगा चलो कुछ और उधर मारते, उधर स्काल इकट्ठे करते एंड ब्लेज रॉड इकट्ठा करते, क्योंकि ये दोनों ही नेदर के लिए सबसे इंपॉर्टेंट था। तो मैं लगातार यहाँ पे जितने सारे ब्लेजेस थे इनको मारने लग गया। तो जाते जाते मैं एक ब्लेजर के स्पॉनर के आ, आ पहुंचा। तो यहाँ पे दो दो स्पॉनर थे, वो भी सेम जगह पे। और यहाँ से भाई बहुत ही खतरनाक वाले ब्लेजर स्पॉन हो रहे थे, जो मैंने कभी देखा नहीं, इतना खतरनाक ब्लेजर स्पॉन हो रहे थे। तो मैंने जैसे तैसे इनको अपने पावर से मारने का ट्राई किया, लेकिन सच बताऊँ तो मेरा जो वन शॉट एबिलिटी था इन पे काम नहीं कर रहा था ठीक ठाक से। ये लोग अपने शील्ड से इसको ब्लॉक कर रहा था और मैं कहाँ रुकने वाला था, मैं लिटरली स्पैम करते गया और ये लोग मर गए। तो इसी के साथ गाइस यहाँ पे हम लोगों ने ब्लेड का ब्लेज का जो बॉस थे इनको मैंने हरा दिया। और यहाँ पे ढेर सारा लाल लाल कलर के कुछ स्पॉन हो रहा था मॉन्स्टर्स, तो इनको भी जाके मैं सिर्फ ऑन शॉट करके इनको ईजिली मैं मार दे रहा था, क्योंकि भाई इनको मारना सबसे आसान थे।
तो इनको थोड़ा सा टाइम लग गया मुझे इनको यहाँ पे मारा मारी करने में। तो यहाँ से हम लोग थोड़ा बहुत ब्लेज चीज़ें इकट्ठा किए, फिर यहाँ पे बहुत सारे साइड वाले बंदे आए थे, मैंने इनको भी यहाँ पे फटाफट करके मारा। तो इनको जब मारा, मारने के बाद हम सीधा ना चल पड़े बेस। तो बेस क्यों आए? क्योंकि यहाँ पे टाइम था थोड़ा सा और खाना बनाने के लिए, क्योंकि जितने खाना थे ना हमारे पास सब खत्म हो चुके थे। तो ढेर सारा यहाँ पे मैंने खाना यहाँ पे इकट्ठा कर थोड़ा थोड़ा करके मैंने ढेर सारा यहाँ पे खाना बनाया, क्योंकि ये सब खाना है ना आने जो टाइम पे बॉस फाइट करने वाले उनके लिए काम आने वाला था। तो खाना वाना बनाने के बाद अभी जो टाइम था विलेजर से थोड़ा सा ट्रेड करने के लिए, तो विलेजर फिर से इसने मुझे मना कर दिया। इसने बोला भाग भाई, मैं तू तो भाई डरावना है, मैं तेरे से ट्रेड ही नहीं करूँगा। अब भाई फिर से दुख हुआ, बट क्या करे। फिर मैं आप पहुंचा फिर से वो नेदर एक बॉस में, ये जो बॉस था ना नेदर गॉन्टलेट, इसको मैं बहुत टाइम से ट्राई करे जा रहा था भाई ये मर जा मर जा, लेकिन ये जो बॉस था ना मरने का नाम ही नहीं ले रहा था। मैंने यहाँ पे हर एक चीज़ ट्राई कर ली इस बॉस को मारने के लिए। नेदर गॉन्टलेट जो बॉस था, मैंने मेरा विदर स्टॉप या फिर फायर स्टॉप, मैंने वन शॉट करने का जो स्पेल था, मैंने हर एक चीज़ यूज़ कर ली इस पर, लेकिन इसमें मैजिक का कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा था। यानी ये मेरे लिए थोड़ा सा दर्दनाक, थोड़ा सा खतरनाक चीज़ हो रहा था। तो ऐसे इससे मैं बहुत ही गंदा मार खा रहा था। मैं बहुत टाइम तक इससे ट्राई किया मारने के लिए मैं, लेकिन थोड़ा सा जस्ट एक एच पी में इसका कम नहीं कर पा भाई सच्ची में। फिर मैं कुछ टाइम के बाद हार मान के मैं यहाँ पे सोचता हूँ चलो अभी घर चल जाते हैं। मैं यहाँ से सीधा चला गया घर। तो घर जाते हैं मैंने विदर को स्पॉन किया, मुझे ट्राई करना था मैं इतना ही कमज़ोर हूँ क्या मैं वो बॉस को नहीं हरा पाया। तो यहाँ पे विदर को समन किया एंड लकीली यहाँ पे मैंने अपने स्पेल को स्पैम किया एंड ये स्पॉन होते ही मर गया। तो ये इतना तो मुझे पता चल गया था मैं भाई कमज़ोर नहीं हूँ, मैं बहुत ही ज़्यादा ताकतवर हूँ, लेकिन वो बॉस पे मैजिक डैमेज काम नहीं करता। तो ये भी था खतरनाक। तो भी कुछ दिनों के बाद हम फिर से ट्रांसफॉर्म हो चुके थे एक नया कैरेक्टर पे, और ये देखने में कितना ऑसम एंड कितना कूल लग रहा था, एक बहुत, बहुत ही खतरनाक वाला। अभी मुझे इसका एबिलिटीज़, मुझे इसको टेस्ट करना था। इसका हेल्थ भी बढ़िया था, इसका डैमेज भी बढ़िया था। सबसे पहले इसके साथ मुझे दो स्टाफ, पुराना जो स्टाफ वो मिल गया, एंड यहाँ पे मुझे एक चाकरा टाइप का मिल गया और एक मुझे तलवार मिला। भाई मुझे पता नहीं था चाकरा तो मेरा प्रोटेक्ट करता था, तो तलवार था ना, उससे अगर मैं किसी को भी मारूं उनका सोल, उनका जो आत्मा होता है वो जो स्वॉर्ड में कैद हो जाता है, यानी वो स्वॉर्ड में जो आत्मा कैद हो जाते हैं वो आत्मा से मैं कभी भी मेरा जो फेमिलियर होता है उसको मैं समन करवा के मेरे लिए मारामारी करवा सकता हूँ। तो फटाफट करके मैंने आपसे कुछ सोल इकट्ठा कर लिया टेस्ट करने के लिए ऑब्वियसली। तो यहाँ पे कुछ टाइम तक मारामारी किया, जितनी सारे इकट्ठा हो सके सोल मैंने इकट्ठा किया। भाई मेन में जो चाकरा था ना, ये चाकरा इतना भी पावरफुल था नहीं, डैमेज कम दे रहा था, एंड इसमें मेरा दोनों ही एबिलिटी पावर अप हो चुके थे, एक फॉर्स्ट पावर एक फायर पावर, यानी मैं दोनों स्पेल एक साथ यूज कर पा रहा था ये वाले कैरेक्टर के साथ। अभी मैं पावर लेकर चल पड़ा नेदर पे वही गॉन्टलेट को मारने, जो कि मुझे बहुत ही गंदा मार रहा था टाइम पे। तो फटाफट करके यहाँ पे आके मेरा जो पावर था उसका एबिलिटी यूज कर रहा था, मेरे जो फेमिलियर्स थे मैंने उसको भी समन कर दिए थे यहाँ पे, लेकिन ये लोग बहुत ही ज़्यादा बेकार डैमेज दे रहे थे। तो यानी मुझे अभी अभी ग्राउंड पे उतरना था इनके साथ मारा मारी करने के लिए। और मेरा जो पुराना कैरेक्टर जो मेरे साथ मारा मारी कर रहा है, हाँ ये भी मेरे साथ ही था एक टाइम पे, अभी मैं इससे इवॉल्व हो चुका हूँ। उसके बाद यार नो कोई भी फायर पावर, कोई भी फोर्स पावर इस पर अटैक काम नहीं कर रहा था, तो मैं अपना तलवार से इसको एक शॉट में आधा एचपी कर दिया। तो देखते देखते ही दो तीन शॉट में ये बॉस खत्म हो गया, यानी इसके ऊपर मैजिकल का पावर एक भी काम नहीं करता था। तो फटाफट करके इसने कुछ ड्रॉप किया चेस्ट, तो ड्रॉप लूट के ही मैंने देखा कि इसके अंदर कुछ ऐसे आर्मर्स है जो मुझे चाहिए था, बट अभी के लिए नहीं, क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास ये सामान था। तो फटाफट करके यहाँ पे कुछ चीज़ें जो उठाया, उठा के मैं आ पहुँचा यहाँ पे सोनो एरिया पे, जहाँ पे स्पॉन होता है डे स्टॉकर। तो जो डे स्टॉकर था इसके लिए मुझे सबसे पहले कुछ फेमिलियर से इकट्ठा करने था। तो मैंने फटाफट करके आजू बाजू इतने सारे क्रीपर मॉन्स्टर थे इनको मार के सोल इकट्ठा किया एंड उसके बाद मैंने ढेर सारा फेमिलियर स्पॉन कर दिया वो डे स्टॉकर के पास, क्योंकि ये बॉस को ही मार के मैं इन्फानाइट पावर का मालिक बन सकता हूँ। अगर मैं इसको नहीं हराया तो मैं इन्फानाइट ताकत का मालिक नहीं बन पाऊंगा कभी। तो ये मैं एक एक करके मेरा हर एक फेमिलियर को ये मार दे रहा था, लेकिन मैं कहाँ रुकने वाला था, मैं अपने स्पेल का यूज़ करके इसको वन शॉट ही मार दिया। तो भाई इतना ज़्यादा ही मैं ताकतवर बन चुका था, मैं किसी के भी बॉस को भी वन शॉट मार सकता था। लेकिन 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 सुबह होते ही यहाँ पे नाइट प्राउलर स्पॉन हुआ एंड उसके बाद हमने इसको भी सीधा क्या किया पता है, स्पेल का पावर से हम इसको भी सीधा के सीधा वन शॉट मार दे मैंने इसको भी सीधा के सीधा, क्योंकि हमारे पास बहुत ही ज़्यादा पावर आ चुके थे। तो इसको मारने के बाद हम ऑटोमेटिकली हमारा जो आखिरी जो पावर था, जो इन्फानाइट पावर इन्फानाइट ताकत, उसमें चेंज हो चुके हैं, यानी मेन जो कैरेक्टर थे। उसके बाद अभी इसका तलवार लेना बाकी था, फटाफट करके इसका तलवार मैंने लूटा। और सच बताऊँ तो इसका जो तलवार था इसका डैमेज था 110 डैमेज, भाई बहुत ही ज़्यादा खतरनाक था यह तलवार हमारे। तो फटाफट करके इसको मैंने स्विच कर लिया हमारे मेन तलवार वेपन के साथ। अभी भाई टाइम था जो सोल साइड था, सोल रीपर, इससे मुझे हर एक बंदों का सोल कैप्चर करके मेरा नेक्स्ट ओपोनेंट को मारा मारी करने के लिए। लेकिन जाते जाते मुझे यहाँ पे घर दिखा जहाँ पे था फॉलन आइकॉन। तो इसको ना मुझे मारना था, क्योंकि यार ये मुझे पता नहीं कहाँ का कहाँ का राजा था ये, वो भी मर के भैया स्केलेटन बन चुका है और मैं यहाँ का सबसे ताकतवर इंसान। तो मैं एक दो थप्पड़ में इसको नहीं मार पाया, क्योंकि ये भी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था मेरे से भी ज़्यादा। तो मुझे आखिरकार मेरा जो स्पेल ही इसको यूज़ करना पड़ा। पहला स्पेल पे इसका फर्स्ट स्टेज से मर के सेकंड स्टेज एंड दूसरा स्पेल से पूरा ही खत्म। यानी मैं मैं इतना ज़्यादा ताकतवर बन चुका था ना, कोई भी मेरे सामने टिक नहीं पाता था। यानी यहाँ का राजा मैं ही था। अभी तक ना, अभी तक बना नहीं था, बनने वाला था। क्यों? अभी हमको मारना था एंडर ड्रैगन। तो आखिरी बॉस एंडर ड्रैगन को ना मारे तो इस वर्ल्ड का राजा कैसे बनेंगे। तो फटाफट करके एंड में आ पहुंचा। एंड में आ पहुंचने के बाद सबसे पहले मैं पहुंचा हमारे भैया एंडर ड्रैगन के पास, क्योंकि यहाँ पे एंडर ड्रैगन को ही मार के हम पूरा ताकत हासिल कर पाएंगे। तो सबसे पहले चाकरा यूज़ किया, लेकिन चाकरा कोई भी काम करने ही आया। एंड उसके बाद मुझे अपना यस मुझे अपने स्पेल का पावर ही यूज़ करना पड़ा ड्रैगन को मारने के लिए। लेकिन मैं सच बताऊँ तो पहला जो शॉट ड्रैगन ने ले लिया, यानी ड्रैगन मेरे से भी ज़्यादा ताकतवर था यार, ये तो बहुत ज़्यादा नाइंसाफी था। तो मैंने दूसरे बार इसको मौका ही नहीं दिया। कुछ टाइम तक ड्रैगन का मैं पीछा करता रहा, लेकिन एक भी स्पेल उसमें लगा नहीं। तो कुछ टाइम तक पीछा करने के बाद फाइनली अभी जो टाइम था ना, अभी ड्रैगन मेरा स्पेल के अंदर आ पहुंचा एंड वन शॉट में ये भी मर गया। यानी वन शॉट नहीं, ये दो शॉट में मरा। भाई ये था खतरनाक ड्रैगन। तो एक दिक्कत हमारे साथ हो गया था, हमने यहाँ पे एंड में आके एंडर ड्रैगन को हरा तो दिए थे, लेकिन हमारे साथ एक बहुत ही गलत चीज़ हुआ, क्योंकि अभी हम लोग इतना ताकतवर, इतना पावरफुल बन चुके थे और इतना बड़ा बन चुके थे, हम लोग एंड पोर्टल में फिट ही नहीं हो पा रहे थे। यानी हम लोग इस एंड में कैद हो चुके थे, हम इस एंड से कभी बाहर ही नहीं जा सकते थे। तो यहाँ पे मैं और कुछ नहीं कर पाया, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा ट्राई किया एंड से बाहर जाने के लिए, लेकिन कोई भी तरीका मैं यहाँ पे आजमा नहीं पाया, क्योंकि मेरा बॉडी इतना पावरफुल बन चुका था, इतना बड़ा बन चुका था, इसके लिए मैं भी फिलहाल एंड में ही फंस चुका था। तो यहाँ पे हम लोग सोचे कि चलो यार 100 Days यहाँ पे ही ख़त्म करते, क्योंकि अगर मैं एंड में ही फंस चुका हूँ तो यहाँ पे करने का कुछ था नहीं। तो चलिए यार 100 Days में जितना ही रखते हैं। होपफुली जो वीडियो तुमको पसंद आया होगा, आए तो प्लीज़ एक वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो मत ही भूलना। ओके सो गाइस चलिए बाय बाय, टाटा, सी यू, मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड नेक्स्ट में। तब तक के लिए आप लोग कमेंट करिए और कमेंट करके बताइए कि नेक्स्ट 100 Days आपको देखना क्या है, क्योंकि अभी हम लोग यहाँ पे एंड में फंस चुके हैं। ओवरऑल में हम लोग कब्जा तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन इस पूरा दुनिया में कब्जा हमारा रहेगा, पूरा एंड वर्ल्ड हम इसमें राज करेंगे। ओके।